मुझा नमस्कार आप देख रहे इंडियन प्राइम न्यूज और मैं आपके साथ विजयाद हो तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों किट पर ट्वीटर को किद्र की सकते हिदातों के बीच अब सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म के सामें नई बुसी बता गई सरकार ने सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए से साथ 25 वरवरी को गाइडलाइन जान की थी और इनने लागू करने के लिए तीन महीने का समय दिया था टेडलाइन मंगलवार जानी 25 मई को खता हो रही है फेस्बुक ट्विटर और इंस्टाग्राम जैसे सोचल मीडिया ने अब तक नहीं बताया कि गाइडलाइन को लगू किया गया या नहीं ऐसे में सरकार इन पर एक्सर ले सकती है सभी सोचल मीडिया भायत में अपने तीन अधिकारियों चीफ कॉंफलियांस अफसर, नौडल कॉंटाक परसन और रेडिसेंट गिर्वांस अफसर न्युक्त करे ये भायत में ही रहते हो इनके कॉंटाक नंबर आब और वेबसाइट पर पब्लिश किये जाए ये प्लेटफॉर्म ये भी बताए कि शिकायत दर्ज करवाने की विवस्था क्या है अधिकारी शिकायत पर चबस घंटे के भीतर ध्यान दे और 15 दिन के भीतर शिकायत करने वाले को बताए कि उसके शिकायत पर एक्सेंट क्या लिया गया और नहीं लिया गया तो क्यों नहीं लिया गया Automated Tools और तक्नीक के जरिया ऐसे सिस्टम बनाए जिसके जरिये रेप, बाल, यौन, सोशल के कंटेंट की पहचान करे इसके अलावा इन पर ऐसे इन्फॉर्मेशन की भी पहचान करे जिसे पहले प्लेटफॉर्म से हटाया गया हो इन टूल्स के काम करने का रिव्यू करने और इस पर नजर रखने के लिए प्रयाप्त स्टाफ हो प्लेटफॉर्म एक मंधली रिपोर्ट पब्लिश करे इसमें महीनों में आई शिकायतों उन पर लिये गए एक्सेंट के जानकारी हो जो लिंक और कंटेंट हटाया गया हो उसके जानकारी दे गई हो अगर प्लेटफॉर्म की सियापत्ती जनक जानकारी को हटाता है तो उसे पहले इस कंटेंड को बनाने वाले, अपलोड करने वाले या शेयर करने वाले को इसकी जानकारी देनी होगी इसका कारण भी बताना होगा यूजर को प्लेटफॉर्म के एक्सन के खिलाफ अपील करने का भी मौका दिया जाए इन विवातों को निप्टाने के मैकेनिस्ट पर ग्रिवांस अफसर लगातार नज़र रखें अब आपको बता देश हमस्तिया आ कहां से रही है क्योंकि 50 लाग ये इसके उपर यूजर बेस वाले मुखे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ये नियम लागू करने के लिए तीन महीने का वक्त दिया गया था ये मियाद 25 माई को खतम हो रही है सिर्फ इंडियन सोशल मीडिया कमपनी कू ने गाइडलाइन का वालन किया है इनकी अलावा ट्विटर, फेस्बुक और इंस्टाग्राम दैसे कमपनियों ने आप तक ऐसी किसी कदम की जानकारी नहीं दी है अगर डेडलाइन खतम होने तक किसी भी सोशल मेडिया का जवाब नहीं होता है तो सरकार इनली खिलाव कारवाई के सतंतर होगी सूतरों के मताबिक नेमों का पालन नहीं होता है तो सरकार इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को दी हुई immunity वापस ले सकती है इस immunity के तहर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का रोल भरत में इंटर्मीडियारी यानी बिच्छॉलिये के तौर पर दर्ज है इसके माइन है ये है कि अगर कोई यूजर किसी पोश्ट को ले कर कोट जाता है तो इन प्लेटफॉर्म को अदालत में पार्टी नहीं बना ज़ा सकता सूतर बताते हैं कि अगर सरकार immunity हटा लेगी तो इन सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म को भी कोट में पार्टी बनाज सकता है सरकार इस पर गंभीरता से विचार कर सकती है वाट्सअप की प्रैवेसी पॉलिसी को लेकर भी सरकार ने कड़ा रुक अक्तियार कर लिया है सरकार ने इस अब वापस लेड़ी के लिए कहा है इसके लिए ठारा माई को साथ दिन का नोटिस दिया गया है वाट्सअप ने सोंबार को कहा कि उसने एक्ट्वानिस और सुष्टर पद्वगी की मंत्राले की और से मिले नोटिस का जवाब भीज दिया है विरुन पोट आपिन